हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर नंबर टू पॉलिनोमियल से लिया गया है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, video को जरा भी स्किप मत कीजिए। अगर video पसंद आए तो video को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और भाई चैनल को तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। तो we have, हमारे पास है क्या, 105 इंटू 106। देखो, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन है जैसे कि 105 को हम क्या राइट कर सकते हैं, 100 प्लस 5 राइट कर सकते हैं, ठीक है। 100 ही क्यों? क्योंकि देखो हम जनरली इसको जीरो वाले नंबर के पास ले जाते हैं, या तो 10 या तो 100 या तो 1000। तो यहाँ पर ये 100 प्लस 5 हो सकता है। दूसरा जो लिखा है 106, उसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं 100 प्लस 6, ठीक। ये हमारा बन जाएगा x, ये हमारा बन जाएगा a और ये हमारा बन जाएगा b। और इसके बाद में एक आइडेंटिटी होती है, बेसिकली आइडेंटिटी नंबर 4 होता है, वो होता है x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus a into b। ये वाला आइडेंटिटी होता है, इसका यूज हम कर देंगे, हमारा आंसर आसानी से आ जाएगा। देखो अभी आपको लगता होगा कि सर इसे तो हम आसानी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फिर हम इसको क्यों लगाएं। देखिए आगे चल के ये और इजी तरीका हो सकता है, आप मन में कैलकुलेट कर सकते हैं। और आगे चल के इससे भी बड़े-बड़े क्वेश्चंस आएंगे जिनको आप आसानी से मल्टीप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो ये फार्मूला आपके काफ़ी फायदेमंद होगा। फिलहाल चलते हैं, पहले इसको यूज करते हैं। सो 105 इंटू 106, इसे हम राइट कर सकते हैं 100 प्लस 5, ये इंटू है तो इंटू 100 प्लस 6, ठीक है। यहाँ लिख सकते हैं यूजिंग आइडेंटिटी 4 we get, तो आइडेंटिटी नंबर 4 है, मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ x plus a x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus a into b। अब देखो यहाँ से x हो जाएगा 100, a हो जाएगा 5, b हो जाएगा 6, तो ये हो जाएगा हमारे पास। देखो एक्स स्क्वायर के प्लेस पर राइट करेंगे 100 का स्क्वायर प्लस ए के प्लेस पर फाइव प्लस बी के प्लेस पर सिक्स इंटू एक्स के प्लेस पर हंड्रेड, एक्स के प्लेस पर हंड्रेड प्लस ए के प्लेस पर फाइव इंटू बी के प्लेस पर सिक्स। बस इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखो हंड्रेड का स्क्वायर करने के लिए क्या करना होता है, वन का स्क्वायर वन, जैसे एक जीरो है तो उसका स्क्वायर दो जीरो होगा, तो यहाँ पर टू जीरो है तो इसका स्क्वायर फोर जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा basically ten thousand. Five plus six कितना हो जाएगा, इलेवन इंटू हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा इलेवन हंड्रेड प्लस फाइव सिक्स जा थर्टी। ओके, अब इनको ऐड कर लेंगे तो देखो ये टेन थाउजेंड है और ये इलेवन हंड्रेड है, तो ये हो जाएगा इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड और थर्टी ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, देखो आ जाएगा eleven thousand one hundred thirty. कितना आ जाएगा इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड थर्टी। तो बेसिकली ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब बहुत बच्चे क्या होता है कि इसको ऐड करने में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप ऐसे रफ कर सकते हो, आपको ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हो जाएगा इलेवन हंड्रेड और यहाँ पर हो जाएगा थर्टी, ठीक, zero three one one one. तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे करके भी ऐड कर सकते हो। क्लियर, तो ये हमारा आंसर हो गया। अब देखो जब हम अभी क्लास नाइन्थ में हैं तो हम हो सकता है फार्मूले का इस्तेमाल करें, लेकिन जब हम धीरे-धीरे आगे क्लासेज में जाएंगे तो ये सब फार्मूला वगैरह नहीं लिखेंगे, ये सब हमारे मन में रहेगा। हम सिंपली क्या देखेंगे कि 105 इंटू हंड्रेड एंड सिक्स है तो ये 100 प्लस 5 100 प्लस 6 हो सकता है, तो सीधे क्या करेंगे यहाँ पर 100 का स्क्वायर कर देंगे 10,000 आ जाएगा, इनको ऐड करके 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे 1100 आ जाएगा और मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 30, आपस में ऐड कर लेंगे। तो ये सब काम हम ओरली कर सकते हैं और यकीन मानिए अगर आप वीडियो पॉज करके इसको ओरली करने की कोशिश करेंगे तो हो जाएगा। फिलहाल हमारा आंसर यही है। अब आप मुझे कमेंट करके बताएं कि video कैसा लगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर सकते हैं या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.